आपने नोट किया है ना कि समर सीजन में हमारे ऑयल ग्लैंड ज़्यादा एक्टिवेटेड रहते हैं, ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस करते हैं। जानते हैं क्यों? क्योंकि हमारा शरीर बहुत ज़्यादा हीट रेडिएट करता है और उस हीट रेडिएशन में हमारे ऑयल ग्लैंड्स एक्टिवेट हो जाते हैं, ऑयल प्रोड्यूस करते हैं। बिल्कुल उल्टा होता है इन द विंटर सीजन. हमारी जो स्किन होती है, हमारी जो बॉडी होती है वो लालची हो जाती है, हीट को प्रोटेक्ट करके रखती है, रेडिएट नहीं करने देती, जिसकी वजह से ऑयल ग्लैंड्स एक्टिवेट नहीं हो पाते और हमारी त्वचा ऑयल नहीं प्रोड्यूस कर पाती। रिजल्टेंट हमारी स्किन ड्राई और फ्लेकी हो जाती है। तो फिर क्या करना चाहिए? आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक DIY skin oil जो कि आपकी त्वचा को समर सीजन जैसा एकदम रेडिएंट कर देगा, पिंकिश ग्लो आप उतना ही इंजॉय करेंगे जितना कि आप समर सीजन में करते हैं और आपकी स्किन बहुत हाइड्रेटेड रहेगी। सन प्रोटेक्शन जी वो तो इससे डेफिनेटली मिलने वाली है। इंग्रेडिएंट्स देखेंगे तो आप खुद बोलेंगे कि भाई हाँ, ये तो काम करने वाला है। आइए जानते हैं कैसे प्रिपेयर करना है DIY skin oil और क्या-क्या बेनिफिट्स से आपको देने वाला है। Hello to my wonderful, beautiful and amazing audience. I really hope आप विंटर्स जम के एंजॉय कर रहे हैं। सूर्यदेव आप पर भी अपनी कृपा बरसा रहे हैं। यहाँ धूप आ जा रही है but I am happy with whatever I have. नीचे लिखकर बताइए आप किस लोकेशन पर हैं और वहाँ कैसी धूप आ रही है, पता चले मौसम का मिजाज कैसा है मेरी ऑडियंस के लिए। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ DIY skin oil जो कि विंटर सीजन में स्पेशली कमाल कर सकता है। मतलब समर सीजन में भी कर सकता है, लेकिन फ्रीक्वेंसी आपको कम रखनी पड़ेगी। लेकिन विंटर सीजन में यकीन मानिए, मैं दावा नहीं कर रही हूँ, लेकिन डेफिनेटली जो इसको रिलीजियसली करेगा शायद आपको सनस्क्रीन की आवश्यकता ना पड़े। मैं आपको बता रही हूँ बिकॉज इंग्रेडिएंट्स इतने कमाल के हैं। तो ये जो पर्टिकुलर ऑयल हम प्रिपेयर कर रहे हैं, इसका एप्लीकेशन कैसे करना है, इसके आसपास क्या खाना है, क्या लगाना है, कैसे रहना है, क्या-क्या चीज़ें और एडिशनल करनी है ताकि आपको बेस्ट ऑफ द रिजल्ट्स मिल सके, इस पूरी वीडियो में हम यही बात कर रहे हैं। तो प्लीज स्टे ट्यून, पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, समझिएगा and make the most out of whatever I am bringing for you. सबसे पहले प्रिपेयर करते हैं हमारा DIY skin oil जो कि बहुत ही कमाल का है, बहुत ज़्यादा कमाल का है। इसको प्रिपेयर करने के लिए आपको चाहिए 1 tablespoon of cold press sesame oil. मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है कि तिल का सेवन विंटर सीजन में आपके शरीर के लिए क्या-क्या मैजिक कर सकता है। I mean literally it can change your skin का गेम, जैसे कि अभी लाइटनिंग चेंज हो चुकी है। सॉरी फॉर दिस बिकॉज धूप आ जा रही है। तो ये जो तिल का तेल होता है ये आपकी स्किन को वो रेडियंस देता है, वो ग्लो देता है, वो शाइन देता है, जो कि इन द लॉन्ग रन आपकी स्किन हेल्थ के लिए बहुत कमाल का होता है। अगर ये कोल्ड प्रेस्ड है तब तो बात ही क्या है, लेकिन अगर कोल्ड प्रेस नहीं है तो जो अवेलेबल है वो आप ले लीजिए, घबराने की आवश्यकता नहीं है। नंबर 2, आपको यहाँ पर लेना है 1 tablespoon of castor oil यानी कि अरंडी का तेल।
अब सब, आप सभी बोलेंगे ये प्रेरणा बालों के लिए भी कैस्टर ऑयल बोलती है, अब स्किन के लिए भी कैस्टर ऑयल बोल रही है। देखिए कैस्टर ऑयल बहुत पुरानी औषधि है सनस्क्रीन के सब्सटीट्यूट की। जी हाँ, पहले मैंने बताया ना दादी नानी कोई सनस्क्रीन नहीं लगाते थे, लेकिन हाँ वो सरसों का तेल, कैस्टर ऑयल, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करते थे, जिनसे उनकी त्वचा जो थी वो हमेशा प्रिजर्व रहती थी। In fact in the old age also आप देख सकते हैं दादी नानी की स्किन क्या कमाल की है। It is all because of ये जो नेचुरल चीज़ें उन्होंने यूज़ की है। कैस्टर ऑयल की एक बहुत ही कमाल की चीज़ बताती हूँ। कैस्टर ऑयल का जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वो आपकी स्किन का ऑयल जो होता है सीबम, उससे बहुत मैच करता है, जिसकी वजह से ये आपकी स्किन के लिए मतलब औषधि भी नहीं, मतलब क्या कहते हैं उसको, रामबाण एलिक्सर है ये आपकी स्किन के लिए। तीसरा इंग्रेडिएंट जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है is one tablespoon of sweet almond oil, यानी कि रोगन बादाम शीरीन, जो कि एक कंप्लीट पैकेज है आपकी हेल्थ के लिए, which includes your skin and hair. तो आप इसका इस्तेमाल भरपूर मात्रा में खाने के लिए, लगाने के लिए कर सकते हैं to have that radiance in your skin, और आपको विजिबल चेंजेस दिखते हैं अगर आप सिर्फ इसका भी इस्तेमाल कर लेते हैं तो। जी हाँ, ये इतना पावरफुल है, तो डेफिनेटली इसका सेवन भी कीजिए और एप्लीकेशन भी कीजिए। Last but not the least आपको इसमें ऐड करना है one and half tablespoon of argan oil अगर अवेलेबल है तो, अदरवाइज आप ग्लिसरीन का भी उपयोग यहाँ पर कर सकते हैं। तो जो अवेलेबल है वो आप ले लीजिए, अच्छे से डबल बॉयलर मेथड की हेल्प से इसको मिक्स कर लीजिए इफ एट ऑल आपको चाहिए कि नहीं बिल्कुल एक साथ होना चाहिए तो, अदरवाइज आप नॉर्मली भी मिक्स कर सकते हैं, एब्सोल्युटली फाइन। अच्छे से मिला लीजिए और आपका DIY skin oil specially for the winter season बनकर रेडी हो चुका है। ये आपकी त्वचा को जो रेडियंस देता है, जो हाइड्रेशन देता है, जो मॉइस्चर लॉक करता है, वो कोई और चीज नहीं कर सकती है। Now before actually telling you कि इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है, मैं एक चीज़ आपसे कहना चाहती हूँ कि प्लीज़ अलॉन्ग साइड आप योगा प्रैक्टिस कीजिए। मुझे पता है ठंड में मुश्किल है, लेकिन कीजिए। अगर आप इसको, अगर आप चाहते हैं कि ये ऑयल आपको कंप्लीट एंड परफेक्ट रिजल्ट्स दे, तो योगा प्रैक्टिस कीजिए। आप प्राणायाम कर लीजिए, मेरी वाली वीडियो चेकआउट कर लीजिए, ये भी उतना ही कमाल आपके लिए करेगी। टाइम पर खाना खाइए, हेल्दी खाना खाइए, ये, ये भी बहुत अलग लेवल का रेमेडी है अगर समझ सके तो। व्हेन आई से रिलीजियसली फॉलो करना है तो इन सभी चीज़ों का आपको ख्याल रखना है। सर्दियां हैं, पानी पीने की तलब इतनी जल्दी जल्दी नहीं लगती है, लेकिन प्लीज़ सही मात्रा में पानी का सेवन भी कीजिए। सीजनल फ्रूट्स खाइए, ड्राई फ्रूट्स खाइए। अगर आप ये सारी चीज़ें करते हैं इसके एप्लीकेशन के साथ, DIY skin oil के साथ, तो ये आपको इवन बेटर रिजल्ट्स देता है एज कंपेयर टू कोई ऐसा इंसान जो सिर्फ इसका एप्लीकेशन करने वाला है वो। तो आप चॉइस आपके ऊपर है, आप कितना अच्छा रिजल्ट्स अपने लिए चाहते हैं उतने अच्छे प्रैक्टिसेस आप फॉलो कीजिएगा। इन सभी चीज़ों का ख्याल रखते हुए अगर आप यष्टि मधु, अश्वगंधा और मंजिष्ठा, इन तीनों चीज़ों का सेवन पाउडर्ड फॉर्म में, टैबलेट की फॉर्म में अवेलेबल है, जैसे आप कंफर्टेबल हैं वैसे इसका कंजम्पशन कर लेते हैं, तो आपकी स्किन की जो रेडियंस होगी ना, आप मतलब आप बिलीव ही नहीं करोगे ये आपकी खुद की स्किन है, इतनी कमाल की हो जाएगी। लेकिन you have to be regular and religious. मैं हमेशा कहती हूँ सिर्फ एक बार के लिए ट्राई करना और फिर कहना हमें तो रिजल्ट्स नहीं मिले, नॉट एप्लीकेबल। आपको इसे फॉलो करना पड़ेगा एज ए रेमेडियल एक्शन कि भाई हम इस रेमेडी को फॉलो कर रहे हैं, एक व्रत लेना पड़ेगा, आपको एक संकल्प करना पड़ेगा और फिर आप देखेंगे कि आपकी स्किन इतनी रेडियंस होती, रेडिएंट होती जा रही है कि आप वापस आके बोलोगे प्रेरणा क्या कमाल कर दिया, and I will be waiting for that day. अब बात करते हैं कि जो ऑयल हमने प्रिपेयर किया है उसका एप्लीकेशन आपको कैसे करना है। फॉर इजी एप्लीकेशन आप इसको पंप बॉटल में या फिर आप इसको अगर छोटी पंप बॉटल है वो या फिर स्क्वीज बॉटल है दैट विल बी कन्वीनियंट, उसमें स्टोर कर लीजिए। ओपन बॉटल में एक्चुअली थोड़ा कंटामिनेट होने का प्रॉब्लम रहता है तो वो आप अवॉइड कर सकते हैं। स्टेप नंबर वन, हमेशा की तरह आपको अपने चेहरे को अच्छे से वॉश करना है। प्रेफरेबल टाइम इसका यूजेज जो होगा वो रात के समय होगा ताकि ये मैक्सिमम टाइम आपकी स्किन पर रह सके। तो अच्छे से फेस को क्लीन करने के बाद, जैसे भी आप फेस वॉश यूज़ कर रहे हैं, जो यूज़ कर रहे हैं, आप अपने चेहरे को क्लीन कर लीजिए। ठंड है, मुंह नहीं धोना है तो क्लेंजिंग मिल्क का इस्तेमाल करके अच्छे से you know dirt and pollutants को हटा दीजिए। इसके पश्चात आप इसी ऑयल का एप्लीकेशन अपने चेहरे पर अच्छे से करेंगे। अगर आप, अ, कोई टूल यूज़ करते हैं, गुआशा वगैरह, नथिंग लाइक इट, अंदर तक पेनिट्रेट करेगा ये ऑयल और, और भी अच्छे रिजल्ट्स आपको देगा। अच्छे से मसाज कीजिए। जिनको Fine Lines की प्रॉब्लम आ रही है, स्माइल लाइंस की प्रॉब्लम आ रही है, अ, इलेवन लाइंस आ रही हैं फोरहेड पर, जैसे भी साइंस ऑफ एजिंग एग्जिबिट होना स्टार्ट हो रही है, आप सिर्फ इस ऑयल का बिल्कुल रिलीजियसली हफ्ते में मिनिमम तीन बार यूज़ कीजिए और आप देखेंगे कि भाई वाह। अगर आपको ऐसे जन है जिनको ऑयल से कोई परेशानी नहीं है तो आप इसको एवरी सिंगल डे थोड़ा-थोड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। मतलब हफ्ते में तीन बार कर रहे हैं तो अच्छी क्वांटिटी में लीजिए और फिर अच्छे से मसाज कीजिए। अगर रोज़ यूज़ कर रहे हैं तो तीन चार बूंदे अच्छे से लेके एज मॉइस्चराइजर अपने चेहरे पर लगाकर छोड़ दीजिए। ओवरनाइट इसको अपनी स्किन पर रहने दीजिए और नेक्स्ट डे मॉर्निंग ज़रा संभल कर एक अच्छा मॉइस्चराइजर, अगर DIY है तो नथिंग लाइक इट, अदरवाइज जो अगर मार्केट बेस्ड ले रहे हैं तो मिनिमम, मतलब जैसे कहते हैं ना कि बहुत ही, अ, जस्ट फेस क्लेंजर होना चाहिए, कोई खुशबू नहीं, कोई केमिकल नहीं, कुछ नहीं, उससे अपने चेहरे को क्लीन कीजिए एंड सी फॉर योरसेल्फ कि आपकी त्वचा कितनी मॉइस्चराइज हो रखी है। ऐसी आपने पूरी सर्दियों में नहीं देखा होगा।
ये जो ब्लेंड ऑफ ऑयल्स हमने प्रिपेयर किए हैं ये बहुत ही कमाल के हैं एवरी स्किन टाइप के लिए। जी हाँ, बच्चे बूढ़े बड़े सभी इसको ट्राई कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि हमने यहाँ पर कोल्ड प्रेस्ड ऑयल यूज़ किया है, ऑर्गेनिक ऑयल्स यूज़ किए हैं, तो बेहतर होगा कि आप पैच टेस्ट लीजिए और बिना किसी डाउट के कॉन्फिडेंटली इसका एप्लीकेशन कीजिए। अगर आपको लग रहा है कि ये ब्लेंड ऑफ ऑयल्स काफ़ी चिपचिपे होंगे तो यकीन मानिए ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं, क्योंकि मैंने यहाँ आर्गन ऑयल का इस्तेमाल किया था तो ये बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं था। इनफैक्ट ये एप्लीकेशन बिल्कुल सीरम की तरह था जो कि आपकी स्किन में इमीडिएटली एब्जॉर्ब हो जाता है and there is no chip chip at all. जी हाँ, इसका, इसको आप डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा और हमें भी बताइएगा कि आपके लिए ये कितना स्मूथ था।
आप अप, इसको अपने लिप्स के लिए, अपने नोज़ के अराउंड, माउथ के अराउंड किसी भी प्रकार की डार्कनिंग है, पिगमेंटेशन है, किसी भी तरह का डार्क स्पॉट है, सबको क्योर कर सकता है और गजब के रिजल्ट्स आपको दे सकता है। So you must give it a try.
जिन लोगों को डर लगता है हमारी ऑयली स्किन है या ब्रेकआउट्स हो सकते हैं, बिलीव मी अगर फर्स्ट टाइम हो भी रहे हैं ना, आप ब्रेक ले लीजिए, उसके बाद जब वापस ट्राई करेंगे आपकी स्किन इतनी कमाल की हो जाएगी कि आप बोलेंगे कि भाई वाह, हम तो इसको ही फॉलो करने वाले हैं, शायद हम मॉइस्चराइज़र छोड़ दें। ऐसा मत कीजिएगा, अगर कंफर्टेबल है तो मॉइस्चराइज़र बिल्कुल यूज़ कीजिए, लेकिन आई एम श्योर आपको महसूस नहीं होगा कि करना है यूज़। पर स्किन का अच्छे से ख्याल रखिए, देखभाल कीजिए, समझिए आपकी त्वचा को क्या चाहिए क्या नहीं, एंड अकॉर्डिंगली चीज़ों को फॉलो कीजिए। So my wonderful people, I really hope आपको समझ में आया है कि इसको प्रिपेयर कैसे करना है, क्या-क्या चीज़ें इसके आसपास करनी है ताकि ये बेस्ट ऑफ रिजल्ट्स आपको दे। और अच्छे से जब आपको रिजल्ट्स मिल जाएं तो वापस आकर इस वीडियो पर हमें अवश्य बताइएगा कि प्रेरणा मैजिक हुआ है। आपका एक सिंपल सा कमेंट इतने सारे लोगों को वो ताकत देता है, वो कॉन्फिडेंस देता है कि वो भी उसे अपने लिए ट्राई कर सके। And you are contributing to our beautiful community, we call it Preity Prerna. अगर ऑलरेडी हमारा हिस्सा नहीं है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लीजिए। आप प्रीति प्रेरणा चैनल का सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, जहां पर आपके जो कमेंट्स हैं वो हाईलाइट हो जाते हैं और मैं उन्हें जल्दी रिवर्ट कर पाती हूँ। So all the very best everybody. आप जैसे भी हमसे कनेक्ट होना चाहते हैं, यू आर ऑलवेज हार्टफुल और बहुत दिल से आपका स्वागत है। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। Till then take really good care of yourself और हमेशा याद रखिए, you are amazing and very beautiful, just like these flowers.